ग्लास एर्थ और वक्षिट है हमारी थर्ड इससे पहले वक्षिट वन और टू हो चुकी है वो आप देख सकते हो और यूनिट फर्स्ट और सेकंड भी होगी है थर्ड पैंडिंग है इसके अंदरôm ए में क्या पूछा गया है कि सर्कल दा सबजेक्ट जो भी हमको सर्कल दिखाई दे उसके उपर सर्कल करना है और अंडर लाइन दा प्रेडिोट और जो हमारा विद्य होता है उसके नीचे अंडरलाइन करना है इंदी सें्टेंसिज मतलब जिसके बारे में बात हो रही है वो subject और क्या बात हो रही है वो हो जाएगा हमारा predicate या फिर उसको बो बो attribute एक ही बात है फर्स्ट में है जैसे the sun was shining brightly on the lake अब किसके बारे में बात हो रही है sun के बारे में वो हो गया हमारा subject और क्या बात हो रही है वो गया हमारा predicate ऐसे ही second में the young girl यो गया हमारा subject बाकी सारा predicate कि उसमें yellow color की dress पहनी हुई थी और third में my family ये है हमारा subject और इससे पहले वाला और उसके बाद वाला every weekend goes on a picnic तो यो ज़ेगा हमारा predicate fourth में the streets यो ज़ेगा circle और बाकी सारा predicate फिफ्त में है, सिर्फ I, I के उपर करना है, सरकल, यह हमारा subject, और next month will be in London on holiday, यह हो जाए का predicate, इसी तरह इसमें भी सिर्फ he, he subject है और बाकि सारा predicate, बी में है, identify the subject word and their attributes for these sentences, यही हमने इसमें करना है, Mr. Nishant, one of my father's close friend, इसके अंदर subject तो है, निशान्त, और यह सारा है, हमारा attribute, second में, इसको मानें के attribute, इसके अंदर पहले आ गया है, और motor circles, यह हो जाएगा, subject, third में, यह दा और that come today, यह तो attribute है, मतलब कि अलग-अलग से भी आ सकते हैं, circle का तो निए का था शायद, इन दोनों को attribute कहेंगे, और news को कहेंगे, सिर्फ subject, इसी तरह fourth में, subject रहेगा हमारा response, और बाखी यह दोनों हो जाएगे, attribute, fifth में, you को कहेंगे, subject, और yourself हो जाएगा, हमारा attribute, c है, circle the predicate in these sentences, पहल तो circle करना है, और उसके बाद also identify the verb, फिर हमने verb को पहचानना है, and its adverbial qualification for each predicate, फिर वो भी बतानी अलग लग करके, इसके अंदर सबसे पहले हमने predicate के उपचा सरकल करना है, जो हमने कर दिया, और इसके अंदर verb बतानी थी, verb है, verb playing, इसको verb कहेंगे, बाकी जो बच गया, वो है हमारा adverbial qualification, second में था left in a hurry, ये है हमारा predicate left, छोड़ना, ये होगी verb, और बाकी जो बच गया, वो है हमारा adverbial qualification, और third में है word there in the room, इसके अंदर word तो हो जाएगा, verb, वर्ब वही होती है, जिसके पीछे जैसे ना आ जाए, इसके अंदर sentence के अंदर दो होती है, main verb और helping verb और helping verb और जब main verb ना हो, तो helping verb को ही main verb के रूप में माना जाता है, last में हो जाए, come just now, circle कर दिया, come, ये हो जाएगा हमारा verb, और बाकी जो बच गया, वो है हमारा attribute, फिफ्ट में है, when did you reach, चेन नई, इसके अंदर हमने circle करने हैं, दो बारी, जो हमारी पूछे गए थे, प्रेडिकेट, और वैन है हमारा, एडवर्बियल क्वालिफिकेशन, वर्ब है, इसके अंदर तो है did, और इसके अंदर है reach, six में ये सारा का सारा circle हो गया, और वर्ब है reads, डी है, underline the object in these sentences, पहले हम underline करेंगे, and write its grammatically role in space provided, फिर वहाँ पे हमने grammar का बताना है, कि क्या है, write no object, जहां पर हमको लगे कि नहीं है, तो no object भी शो करना है, if a sentence does not have one, first में है जैसे to swim, यहाँ पर हमने कर दिया underline, और यह क्या है, infinitive, फिर है the birthday party, इसको हम क्या मानेगे, noun phrase जाईए, third में कुछ भी underline नहीं करना, यह है आपका no object, इसी तरह से fourth no object, fifth भी no object, six में है a minute, यह हो जाएगा noun phrase, अगर इसका आप change भी करना चाहो, मतलब कि में को लग रहा है, यह sentence बिल्कुछ नहीं है, sentence सही करोगे, फिर उसके अंदर अलग से underline करोगे, फिर उसका अलग से बताओगे, ठीक है, जैसे इसका तो हमने a minute का बता दिया noun phrase है, फिर ठीक करने के बाद और कुछ निकलेगा, उसका बताना पड़ेगा, इसी तरह से 7th में हो जाएगा जी रेंड, 8th में है infinitive, 9th में है noun phrase, और 3th में है pronoun, I hope आपको visible है यह, E है identify the direct object, direct होता है जब हम किसी चीज को वस्तू को वट की रूप में पूछ ले, मतलब कि उसका जवाब अगर वट की वज़े से आ रहा है तो वो direct है, indirect होता है whom, किसको, इंसानों की रूप में जवाब आ जाए, in these sentences and write them in the space provided, इसके अंदर है आमन बोथ his friend a hat, अब हैट की बारे में बात हुई है, क्या लिया, तो वो वो गए direct, किसके लिये लिया, किसी इंसान के लिये लिया है, हूम का जवाब आ रहा है, तो हो जाएगा his friend indirect object, अब इसके अंदर इंसान क्या है, funny story इंसान होते है, अस हमें होते हैं इंसान, इसके अंदर आ गया, indirect, my uncle told us, हमें ही बताया है, हूम का जवाब आया, और funny story, ये क्या का जवाब आया है, कि क्या बताया, funny story बताई, वो आ गया direct object, I will get you something to eat, ये हो गया, इंसान है, you है, मनुष्य की बाद हो रही है, हूम का जवाब है, तो indirect, ये हो गया direct, राजीव गेव मी एचोकलेट, क्या दी, चोकलेट दी, direct हो गया, किसको दी, मुझे दी, indirect हो गया, the company has sent me a job offer, क्या दिया, job offer दिया, direct हो गया, किसको दिया, मुझे दिया, indirect हो गया, I gave him some of my story book, him हो गया indirect, और yoga direct,